Honor को यो budget smartphone Honor X6A हामरो टीम ले यूज़ गरी रहेको अल्मस्ट 15 डेज बायो यो पीरिएड मा हामिले एसमा photo, video capture, gaming, media consumption अरो सब्बई गरी रहेको थें रब योडा normal user ले यूज़ गरने सिनारियो अरो सब्बई मा टेस्ट गरी रहेको थें यो वीडियो मा हामिले एक्स्पिरियंस ले शेर गरने सो अब रिवियू स्टार्ट गरने अगाड़िचे इसको हाल को प्राइस को बारे मा बंधी आलसू अईले इसको प्राइस रुपीज 17,500 रहेको सा यू फोन को डिजाइन प्रीमियम फील उन सा इसको फ्रोस्टेड रो ग्लोसी बैक पैनल रो कर्व्ड राउंड़िड कॉर्नर ले इसको फील अज़े इंप्रूब करेको सा रा हात मानी कॉम्फटिबल सा डिस्प्ले एसमा राउंड़िड सा रा बिल्स बने प्लास्टिक तरह प्रीमियम फील बने मद जाले दिन सा पाथाडी कैमरा मोडिल बने बंप आउट बई को देखिन सा तरह क्लीन नहीं सा अब इसको प्राइस अनुसार इसको डिजाइन बने जस्टिफाइबल नहीं लागे मलाई अब बटन्स रो पोर्ट्स के कुरागरन परदा हीरी सि 5C port, volume rocker, sim tray, power on off रफिंगर प्रिंट सेंसर, single bottom firing speaker, headphone jack अरो सा अनि यो फोन मा 90Hz समा को refresh rate सपोर्ट गरने TFT डिस्प्ले सा जसले HD contents सा अरो सपोर्ट गर सा अवो content viewing experience बने यसमा डीसेंट नहीं सा तर इसले color बने अली को थी body नहीं sharp गरी दिन सा तेसे गरी यो फोन को display box मा और इवन website में 6.56 inch को बने को सा तर कर्ब डिस्प्ले रा बेजल जरो ले कर दा हीरी इसको actual display बने 6.56 inch बने काम सा जुन इवन आनर ले website माने mention गरे को सा यो फोन मा 90Hz सपोर्ट गरे पनी UI बने तेस्तो स्मूद लागे ना राली लाग बाई को जसे feel बाई राको उन्थियो ओफ लोटली बने इह प्राइस रेंज को लागी राम रे सा राम रो लाइकिंग कंडिशन मा यो फोन ले दीसेंट फोटोस अरू ने लिना सख सा तर अब लो लाइट सिचुएशन मा बने प्राइस अनुसार को मले राम रो ने लाग यो यो फोन को camera module को डिजाइन आध हीरी quad camera स र फ्लाश लाइट लाइनी क्यामरा मोडियल को जसे डिजाइन देगो सा तेसे गरी यो फोन मां फ्रंट फेसिंग क्यामरा ठीक नहीं सा डीटेल्स अरू अब तेस्तो राम्रो सही न तर डाइनामिक रेंज बने राम्रो नहीं सा यो फोन ले 1080p सम्मको वीडियो क्याप्चर गरना सक्सा 30fps मां तो अरो क्वालिटी बने आवरेज नहीं सा अपा परफोर्मेंस को कुरा गरनू परदा ही यो फोन मां देटो डेट तास्क अरू गरदा ही अलका लैग बईडा को जस्तो फील बाको थियो तो अपा इसको डीफोल्ट रिफ्रेश रेट लाई मांक्स 90 हर्ज मां लोगदा खेडी नाविगेशन मां बई रहेको लाग साउक बईओ तो अली हेवी तास्क तरू गरदा बने लाग नहीं बई बई रहेको थियो अबा अप स्वीच करदा पनी लाग बाको थियो तो आमरो टेस्टिंग पीरेड मां एउटा अपडेट आपो थियो अपडेट पथिचे अली अली तो रिजॉल्फ बाको था तो पुराही बने शाही ना So, future update औरूमा, hopefully, त्यों इस्जूस रिजूस रिजॉल्ग होना होला यो फोन मां MediaTek Helio G36 प्रोसेसर आऊचा यो फोन गेमिंग को लागी रेकमेंडेट से गर देना हो तर अब गेम बने लो सेटिंग मां खेलना सकिन्छा अब ग्राफिक इंटेंस गेम रा हाई परफॉर्मेंस डिमांडिंग गेम इसमा तिस्तो मुझाली खेलना से और को ती गारू नहीं उन्छा यो फोन को ओवरल परफॉर्मेंस अबने आवरेज नहीं सा बैटरी बने 5200 mAh और 22.5 Watt को चार्जिंग सपोर्ट आँसा अब यो फोन को बैटरी बने राम रो संग अप्टिमाइस सा रा परफॉर्मेंस पनी राम रो नहीं दी राको थियो हामरे देस्टिंग पीरियद माँ से हमेली इसली वन डे को बैकप पाई राको थियां रा चार्जिंग पनी अवो फास्ट नहीं साव अनुम नहीं तेन परसंट देखी ही हंडिट परसंट समा होना लाई से अराउं वान आर थर्टी मिनेट सती लाग सा यो फोन माँ हमेली अंडरोई 13 बेस्ट माजिक OS 7.1 पाऊ सो रा अनर को कस्टम OS बाई को होना ले फीचर्ज रा कस्टमाइजेशन अप्शन अरू दे रही नहीं सा जस्ते नकल ले डबल तैप करदा स्क्रीन शॉट मॉल्टी विंडो फीचर अरू सा अब ओवरॉल माई UI experience राम रो सा तर यो पर्टिकुलर मोडल को लागी OS कस्टमाइज ना गरी को जस्तो फील होन सा लाग जरूले करदा जुन्चे अब होपपली फ्यूचर अपडेट सार माय रिजॉल्व होन सा अब कंक्लूजन मा बननू परदाखी यो फोन ठीक ही नहीं सा लूक अनी डिजाइन राम रो सा ओव ओवराल माय एड़ाखी यो फोन व्याली फोर मनी अईली लाइचे शाइना तर फ्यूचर माँ अब्डेट सार आयो र यूआई को लाग जरू रिजॉल्व बायो बनेचे तो ताइम माय यो फोन व्याली फोर मनी होना साक्सा सु अजुल्व यो रिव्यू मान परियो बने लाइक, कॉमेंट, शेर रा सब्स्क्राइब गड़ना से नौ विर्सीनू अला आमेस ते रिव्यू जरूली येरा चिट्टेने आउने सों थैंक्यू पर वाचिंग